नमस्कार दोस्तों, स्वाती भक्ती एन ब्लोग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है उम्मीद करूंगी आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ दोस्तों आप सभी से निवेदन करना चाहूंगी कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए क्योंकि हमारा वीडियो आप सभी के लिए बेहत ही महतपूर्ण होने वाला है मैं आप सभी के लिए लक्ष्मी जी का महा उपाई, हनुमान जी का महा उपाई, हनुमान जी का चमतकारी उपाई, लक्ष्मी जी का मंत्र ले करके आती हूं जिसे बोलने या महा उपाई करने से आपके घर की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी दोस्तो मा लक्ष्मी को अपने घर लाना कौन नहीं चाहता है सब लोग चाहते हैं कि मा लक्ष्मी हमारे घर में आये और हमेशा के लिए रहे लेकिन किसी ना किसी कारन वर्ष मा लक्ष्मी आपके घर नहीं आती है इसका कहीं ना कहीं आपके घर में कोई ना कोई वास्तू दोस है जैसे कि आपके घर में नकरात्मक उड़ जाएं हैं या किसी भी तरह की कोई और भी समस्याएं जैसे कि आपके घर की मंदिर सही दिसा में नहीं है आपने कहीं गलत दिसा में तुलसी का पौधा लगा रखा है आपने कुछ गलत कारिये किया अपने घर में जिससे कि मा लक्ष्मी आपके घर में नहीं आ पाती है आप दिन और रात पूजा अर्चना करती है लेकिन फिर भी आपके घर में लक्षमी जी का आगमन नहीं हो पाता है आज मैं आपको बताऊंगी अगर आपके घर में किसी भी तरह की नकरातों उड़ जाएं है या किसी भी तरह की समस्याएं हैं जिसके कारण मा लक्षमी आपके घर में नहीं आपाती है तो वह दूर हो जाएगी और मातारानी आपसे प्रशन जरूर होगी दोस्तो मा लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है मा लक्ष्मी को अगर हम लोग प्रशन करेंगे तो हमारा किसी ना किसी रूप से सारी समस्याएं दूर हो जाएगी अगर आपके घर में मा लक्ष्मी का तस्वीर है या मा लक्ष्मी गनपती जी का मुर्ती है तो हमें नित्य दिन उसे कैसे पूजा करना है मैं आपको बताऊंगी दोस्तों वैसे तो सुक्रवार को मा लक्ष्मी का जादा कर नियम के अनुसार पूजा क्या आता है क्योंकि सुक्रवार को वैभव लक्ष्मी वर्त कताएं भी होती है आर्तियां भी होती है लेकिन आपको मा लक्ष्मी का पूजा नित्य दिन करना है और अगर आप नित्य दिन करती है और फिर भी आपके घर में धन और दौलत नहीं आ रहा है तो कहीं न कहीं आपके पूजा में किसी ना किसी परकार की नकरात्मक समस्याएं है दोस्तों अगर आप अपने घर में लक्ष्मी जी और गनपती भवान जी का मुर्ती रखे हैं अगर आप अपने मंदिर में तो दियान रहे, जब भी आप लक्षमी जी का पूजा करें, वैसे तो लक्षमी जी को लाल सिंदूर चरहाया जाता है, लेकिन आप इस दिनमार लक्षमी को औरेंज सिंदूर भी जरूर चरहाईएगा लाल सिंदूर से अगर आप टीका कर रही है तो औरेंज सिंदूर उनके चरणों में थोड़ा सा रख देना है दियान रे उनके पैर पे नहीं रखना है अगर आप मुर्ती रखे हैं तो मुर्ती के नीचे रख दीजे नहीं तो आप अगर दस्वीर रखी हैं तो दस्वीर के नीचे रख दीजे औरेंज सिंदूर का महत्व ये होता है दोस्तों कि आप बहुत जगा देखते होंगे जब भी पूजा पाठ होता है तो पंडित जी के द्वारा हमें औरेंज सिंदूर लगाया जाता है और इन सिंदू गनपती जी को भी लगाया जाता है और साथ ही साथ हनुमान जी को भी लगाया जाता है और इन सिंदू लगाने का एक अपना अलग ही महत्व होता है और अलग ही तरीका होता है सिंदूर रखने के बाद आपको दोस्तों पांच गांठ हल्दी का ले लेना है ध्यान रहे हल्दी कहीं से भी टूटा हुआ नहीं होना चाहिए गांठ लंबा होना चाहिए और उसमें किसी भी तरह की कोई भी गंद की नहीं होना चाहिए बहुत बार पाया जाता है कि हल्दी में हमारा कीरा लग जाता है आपको ऐसा हल्दी नहीं लेना है अगर आपके पास हल्दी गांट वाला है तो भी बहुत ही असान आपके लिए विधी रहेगी नहीं तो आपके पास अगर हल्दी का पॉडर है तो आप इससे भी अपनी विधी कर सकती है हल्दी का आपको गाठ ले करके उस पाजो गाठ को एक साथ बंद कर लेना है धागा से अच्छे से लपेट करके उसे एक जगा एक्रित कर लेना है आप चरहाया हुआ सिंदूर पे आपको यह गठ्री रख देना है हल्दी का उसके बाद दोस्तों अगर आप मातारानी को भोग लगाए हैं तो भोग में इस बात का विशेश धिहान रहे कि आपको मातारानी को सारे तरीके से भोग लगाना चाहिए अगर आपके पास कटुक मसाला है तो उसमें सारी तरह की कटुक मसाले आते हैं और आप इनकी पूजा में उप्योग जरूर कीजिएगा कटुक मसाला चरहाते समय आपको एक बात का और धिहान रखना है कि अगर आप अपने मंदीर में छोटे-छोटे का टोड़ों में भगवान जी को भोग लगाती हैं तो आपको यह चीज दो जगह लगाना है एक में आपको तुलसी पत्ता डालना है और एक में आपको ऐसे कटुक मसाला चरहाना है जिसमें आपने तुलसी डाला है उसमें आपको थोड़ा समीठा के रूप में मिसरी भी डालना है अगर आपके पास मिसरी है तो ठीक है नहीं तो आप चीनी का भी परियोग कर सकती है उसके बाद आपको अपने घर में धूप और बत्ती जलाना है अगर आपके पास धूप बत्ति पीतल का है तो आप ले सकती है नहीं तो अगर आपके पास मिट्टी का है तो आप वो भी ले सकती है गाई का गोईठा अगर आपको मिल जाता है तो बहुत ही जादा उपयोगिक माना जाएगा अगर आपके पास किसी कारणवर्स गाय का गोठा नहीं मिल रहा है तो आप इसमें धूप डाल के लकडी डाल करके जला सकती है धूप जलाते समय एक बात का और आपको ध्यान रखना है अगर आप गोइठा पे जला रही है तो इसमें थोड़ा सा आपको घी भी डालना है और अगर आप लकडी से जला रही है तो आपको इसमें थोड़ा से तिल का तिल डालना है दोनों का अलग-अलग महत्व होता है और अलग-अलग गुन पाए जाते हैं जब आपका दूप अच्छे से सुलक जाए, अच्छे से जलने लगे, तब आपको इसमें दो या तीन कपूर डाल देना है। कपूर डालने का भी एक अपना महत होता है, क्योंकि हम लोग कभी भी कोई भी आरती करते हैं, तो उसमें कपूर बाती करके बोला जाता है। जिससे यह साबित होता है कि आपका कोई भी पूजा हो, कपूर जलाए बिना वह कहीं न कहीं अधूरा माना जाता है। अगर आपके पास कपूर नहीं है तो आप इसके जगत दिया अगर घर में जलाती है तो आपका मनोकामनाई सिद्धी पूरी जरूर होगी दोस्तो कपूर जलाते समय आपको एक बात का और धियान देना है कपूर देते समय आपके हाथ में लोड ना लगे और कपूर डालने के बाद उसमें आग जैसा लग जाता है तो आपको उसे बुझा देना है क्योंकि कपूर का सुगंदित हमें कुछ देर तक अपने घर में रखना है कपूर चलाने के बाद कपूर अपने धूप में डालने के बाद आप इसमें लॉंग का कुछ टुगरा डाल दीजे लॉंग का टुगरा डालने का मतलब यह हुआ कि आप पांच लॉंग डाल दीजे लौंग को अच्छे तरीका से किसी भी तरह से आप तोड़ लीजेगा कुछ अच्छे समानों से जो क्या सुधना हो उसके बाद लौंग का यह चूरन आप कपूर के उपर डाल दीजेगा लौंग का चूरन डालने के बाद आप देखिएगा कि धुवा धुवा जैसा होने लगता है तो यह चीज आपको अपने घर के सारे तरफ डालना है अगर घर में किसी भी तरह की नकरात्मक उर जाएं आपके घर में है तो वह सब दूर होगा ही होगा अगर आपके घर में किसी भी तरह की कोई भी समस्याएं है तो आप उसे अपने मन में ले करके और चारो तरफ यह धूप बाती दिखाईएगा ऐसा करने से भी आपके घर की सारी समस्याएं दूर हो जाती है और इस धूप को आप मा लक्षमिय गनपती जी के सामने भी जलाईएगा और उन्हें अच्छे तरीका से दिखाईएगा इस तरीका से पुझा करने से आपके घर की सारी मनो कामनाई पूर्ण हो जाएंगे आपने जो परशाद चरहाया है उसका एक भाग आप अपने घर में सबको बात दीजिएगा और दूसरा भाग कहीं मन्दिर में जाकर के रख दीजिएगा ध्यान रहे तुलसी वाला भाग आपको अपने घर में डालना है और जो एक कटोड़ा और आपने परशाद चराया है वह आपको मंदीर में जा करके रख देना है इस तरीका से आपको सुक्रबार या किसी भी दिन आप अगर कर रही है अगर आप मंगलवार कर रही हैं तो आपको ध्यान लगा के उसी दिन आपको पांच दिन करना है बुद्वार को कर रही है तो पांच बुद्वार सुक्रबार को कर रही है तो पांच सुक्रबार ऐसा करने से ही आपके घर में मालक्ष्मी का आगवन जरूर होगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए उस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलती हूँ अगले वीडियो में धन्यवाद